नमस्कार, स्वागत है आपका AnA News में। क्रिएटिविटी एक बहुत ही कीमती गुण है जो हर किसी में नहीं देखने को मिलता, लेकिन आजकल जहां देखिए वहां कुछ न कुछ क्रिएटिव करने की कोशिश की ही जाती है। खाने में क्रिएटिविटी, पहनावे में क्रिएटिविटी, घर में क्रिएटिविटी, मतलब बोले तो हर क्षेत्र में क्रिएटिविटी और क्रिएटिव लोगों का बोलबाला है। तो इस कड़ी में लंदन में एक मॉडल ने ऐसा ड्रेस पहना है कि कोरोना उसके आसपास नहीं भटकेगा। क्या है उस ड्रेस में खास, ये आपको बताए उससे पहले सब्सक्राइब करें AnA News को और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। कपड़े क्रिएटिविटी दिखाने का सबसे उपयुक्त सोर्स है। अब कोविड काल में लोग घर में बंद थे तो कहते हैं ना, खाली दिमाग क्रिएटिविटी का घर। इंग्लैंड में कोरोना एक बार फिर अपना जोर दिखा रहा है, लेकिन वहाँ की सरकार हमारे सरकार से कम है कि उन्होंने पूरी तरह से लॉकडाउन को ख़त्म कर रखा है। वहाँ पर फ्रीडम डे का आयोजन किया जा रहा है, जिसके बाद वहाँ शुरू हुई शादियों की सीज़न। इस कड़ी में एक वेडिंग प्लानर एजेंसी अपने गाउन को लेकर काफ़ी वायरल हो रही है। इस गाउन को 1500 Facemask से बनाया गया है। इस गाउन को डिज़ाइन किया है मशहूर कॉस्ट्यूम Designer टॉम सिल्वरवुड ने। इस गाउन को मॉडल जेमिमा हैम्ब्रो ने पहना और इस पर मॉडलिंग की। इस एक क्रिएटिविटी से दो शिकार किए गए हैं। जी हाँ, एक तो ये खूबसूरत सा फ्लोटिंग वाइट ड्रेस बनाया गया, दूसरा अपस्केल्ड मास्क यूज करके समाज सेवा की गई। आपको बता दें, ब्रिटेन में हर हफ्ते 100 मिलियन डिस्पोजेबल मास्क फेंक दिए जाते हैं। ऐसे में इस क्रिएटिविटी का मुख्य उद्देश्य इस बायो वेस्ट की ओर ध्यान आकर्षित करना था। ये तो हुई विदेशी बातें, अब करते हैं थोड़ी देसी चर्चा। तो ऐसा है कि हमारा देश तो पहले ही कोरोना मुक्त हो गया है, भले रोज चालीस हजार से अधिक लोग कोरोना संक्रमित हो रहे हों, लेकिन अब बाइक पर तीन लड़के माउंटेन कॉलिंग करते हुए निकल रहे हैं। पानीपुरी वाले भैया भी पानीपुरी खिला खिला कर अब थक गए हैं। ऐसे में अब तीसरे लहर का खतरा बढ़ गया है। तो इसी बीच डब्ल्यू एच ओ ने कुछ ज्ञान की बातें कही हैं। जी हाँ, वही जिसने पहले कोरोना को संक्रामक नहीं माना और बाद में चीनी वायरस नहीं माना, उसकी ओर से तीसरे लहर को लेकर बेहद महत्वपूर्ण ज्ञान दिए गए हैं। तो डब्ल्यू एच ओ कहता है कि कोरोना का फुल वैक्सीनेशन के बाद भी आपको संक्रमण हो सकता है। मतलब मोदी जी ने बाहुबली बोल दिया तो बिना मास्क के दौड़ने वाले लोगों को भी कोरोना हो सकता है, इसलिए मास्क लगाना अभी भी जरूरी है। डब्ल्यू एच ओ का कहना है कि वैक्सीनेशन के बाद भी नए वाले रूप से यह बहरूपिया कोरोना आपको अपना शिकार बना सकता है। ऐसा ही अपने देसी डब्ल्यू एच ओ यानी आई सी एम आर की रिपोर्ट भी कहती है। हाल में हुए सर्वे में देश में 677 लोग आधा बाहुबली यानी कोविड की पहली वैक्सीनेशन लेने के बाद भी संक्रमित हो गए, जिनमें से छियासी प्रतिशत लोग नए डेल्टा वेरिएंट के शिकार हुए। तो कुल मिलाकर बात ऐसी है कि ये दुनिया एक रेलगाड़ी है और हम आप यात्री। तो ऐसा है कि यात्री अपने और अपनों के सामान यानी जान की रक्षा स्वयं करें। तो बाहुबली बनिए, लेकिन मास्क और सैनिटाइजर के साथ घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। बाकी देश दुनिया की चिंताएं और खबरें हम आप तक पहुंचाते रहेंगे, लेकिन उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो में क्या अच्छा लगा वो कमेंट कीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर तो आप कर ही देंगे। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक जुड़े रहिए AnA News के साथ।